ओनली थ्री मिनट्स में करूंगा टॉपिक क्लियर। आज की वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में Sales Return Ki Entry करना। इसके लिए मैंने वाउचर्स को सिलेक्ट किया और कर दिया एंटर प्रेस। दोस्तों हम आगे वाउचर एंट्री में। दोस्तों Sales Return की जो एंट्री आपको करनी है वो करनी है क्रेडिट नोट वाउचर में, और पहली बार जब आप यहाँ पर आएंगे तो क्रेडिट नोट वाउचर आपको यहाँ पर एक्टिव करना होगा। इसके लिए अदर वाउचर लिखा हुआ बटन है, इस पर कीजिए क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों स्क्रीन आपके सामने कुछ इस तरह से अपीयर होगी। यहाँ पर कहीं भी आपको क्रेडिट नोट वाउचर नहीं मिल रहा है तो आप जाइए यहाँ पर शो इनएक्टिव में, शो इनएक्टिव को सिलेक्ट करिए, एंटर प्रेस कीजिए। यहाँ पर क्रेडिट नोट आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन लाइट कलर में होगा, यानी ये इनएक्टिव है, तो इसको आपको एक्टिव करना होगा। क्रेडिट नोट को सिलेक्ट कीजिए, एंटर प्रेस कर दीजिए और एक बार और एंटर प्रेस कीजिए तो देखिए क्रेडिट नोट वाउचर एक्टिव हो गया और आपके सामने इस तरह से ये ओपन होकर आ जाएगा। अब एक बार आपने एक्टिव कर लिया, बार बार इसको एक्टिव नहीं करना है। फिर आप अदर वाउचर में जाइए, अदर वाउचर में यहाँ पर क्रेडिट नोट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए तो क्रेडिट नोट वाउचर हर बार आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैं क्रेडिट नोट वाउचर में Sales Return Ki Entry करने जा रहा हूँ। हुआ ये कि दीपक ट्रेडर्स को मैंने माल सेल किया था। अब जो मैंने उनको माल सेल किया था उसमें से कुछ माल इन्होंने वापस कर दिया, पूरा का पूरा माल हमारे लिए वापस कर दिया और साथ ही साथ एक डेबिट नोट भी भेज दिया। अब मैं उनके लिए इस डेबिट नोट के अगेंस्ट एक क्रेडिट नोट इशू करूंगा। तो पार्टीज अकाउंट नेम में मैं यहाँ पर दीपक ट्रेडर्स का लेजर लगाऊंगा। उससे पहले F2 press कर देता हूँ। जिस डेट में मैं क्रेडिट नोट इशू करने जा रहा हूँ वो डेट मैंने यहाँ पर डाल दी एक जून। पार्टीज अकाउंट नेम में मैं दीपक ट्रेडर्स का लेजर लगाऊंगा, है ना, और कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसको एक्सेप्ट कर लेता हूं। लेजर अकाउंट में हमारा कर्सर है और दोस्तों यहां पर मैं लगाऊंगा Sales Return का लेजर। लेजर अकाउंट में मैंने Sales Return का लेजर लगाया और जो प्रोडक्ट उन्होंने मेरे पास वापस भेजे थे जिस जिस क्वांटिटी में, वो मैं यहाँ पर उसको एंट्री कर रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि जो वापस माल भेजा था उसी को मैं यहाँ पर लूंगा और वही रेट लूंगा, है ना। इसके बाद मैं सीजीएसटी और एसजीएसटी का लेजर लगा दूंगा, क्योंकि हमारी स्टेट के हैं तो मैं सीजीएसटी और एसजीएसटी भी इसमें कलेक्ट करूंगा, है ना, कैलकुलेट कराऊंगा। इसके बाद आपको क्या करना है, साइड में बटन बार है, इस जगह पर आपको एक बटन मिलेगा जिस पर लिखा हुआ है मोर डिटेल्स। मोर डिटेल्स पर करिए क्लिक और एक बार एंटर प्रेस कर दीजिए। जैसे ही ऐसा करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन इस तरह से आएगी और यहाँ पर original invoice number and date आपको लिखा हुआ मिलेगा। इसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दीजिए। ओरिजिनल इनवॉइस नंबर में, यानी जो हमने सेल की थी, सेल करते समय जो इनको इनवॉइस दिया था वो ओरिजिनल इनवॉइस नंबर है, उसी के अगेंस्ट तो हम क्रेडिट नोट इशू करने जा रहे हैं, Sales Return करने जा रहे हैं, तो वो ओरिजिनल इनवॉइस नंबर था एक, मैंने एक डाल दिया। किस डेट में मैंने वो दिया था, तो एक मई दो हज़ार तेईस में मैंने सेल की थी इस ओरिजिनल इनवॉइस के अंतर्गत, तो मैंने यहाँ पर डेट के कॉलम में एक पांच दो हज़ार तेईस डाल दिया। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, कर्सर यहाँ पर आ गया प्रोवाइड जीएसटी डिटेल्स में, इसको मैं यस कर दूंगा। यस करने के बाद लिस्ट ऑफ रीजंस में लूंगा Sales Return और बायर का डेबिट नोट। बायर ने जो हमारे लिए डेबिट नोट इशू किया था वो नम, वो डेबिट नोट मैं यहाँ पर डाल दूंगा। उसका नंबर दोस्तों जो है वो मैं इस जगह पर डाल देता हूँ, जो बायर ने हमारे लिए डेबिट नोट इशू किया था, जिसके अगेंस्ट हम क्रेडिट नोट इशू करने जा रहे हैं Sales Return के लिए, ठीक है ना। तो वो था ये, और जो डेट है वो डेट थी इकतीस मई दो हज़ार तेईस को इन्होंने दिया था, तो मैंने इकतीस मई दो हज़ार तेईस डाल दिया। और इस तरह से दोस्तों मैं Sales Return Ki Entry credit note voucher में कर लूंगा, है ना। तो इस तरह से आपको क्रेडिट नोट वाउचर में Sales Return Ki Entry करनी है। धन्यवाद।